तो 28 सितंबर से एक न्यू NFO ओपन होने वाला है जिसका नाम है Nippon India small cap 250 Nifty index fund. तो जनरली जो फंड है एक इंडेक्स फंड है, निफ्टी का जो 250 स्मॉल कैप इंडेक्स फंड है उसको ट्रैक करके वहाँ से रिटर्न्स जनरेट की जाएंगी। तो इंडेक्स फंड के बारे में आप सब जानते हैं, इंडेक्स फंड होते हैं जो पैसिव फंड होते हैं, आ, मतलब कि कोई जो फंड मैनेजर होते हैं उनको स्ट्रेटजी यूज़ करने की नीड नहीं होती इन फंड फंड्स में जो इंडेक्स फंड्स होते हैं, क्योंकि जो इंडेक्स फंड्स होते हैं इंडेक्स को ट्रैक करके जो उनमें स्टॉक लिस्टेड होते हैं किसी भी इंडेक्स में, उनमें ही investment रहती है जनरली। जैसे निफ्टी फिफ्टी का इंडेक्स है तो कई फंड है, एक्सिस निफ्टी फिफ्टी म्यूचुअल फंड है, उसको जो एक्सिस निफ्टी फिफ्टी का म्यूचुअल फंड है वो निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स को ट्रैक करके वहाँ से रिटर्न्स जनरेट करते हैं। तो सेम एज जो Nippon India small cap 250 Nifty index fund है वो भी निफ्टी के 250 स्मॉल कैप इंडेक्स है जो उसको ट्रैक करके वहाँ से रिटर्न्स जनरेट की जाएंगी। तो अगर कोई इन्वेस्टर्स स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक्स में इनडायरेक्टली म्यूचुअल फंड्स के थ्रू investment करना चाहता है और हाई रिटर्न्स चाहते हैं for long term seven to eight years के लिए investment करना चाहता है और अपनी मनी को अच्छी ग्रोथ देना चाहता है, तो वो इन्वेस्टर्स जो हैं वो उस टाइप के लोग इस फंड में अप्लाई कर सकते हैं। बट आपको बता दें कि जो रिस्क है वो मॉडरेटली हाई रहेगा अगर आप इस स्कीम में investment करते हैं। वो मॉडरेटली हाई रिस्क क्यों रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि आप सबको पता है कि स्मॉल कैप कंपनीज होती हैं जो अपनी शुरुआती दौर में होती हैं, अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ होता उनको इस्टेब्लिश्ड हुए को, तो उनका जो कारोबार होता है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होता और ना ही उनकी इतनी पैर जमे हुए होते हैं बाज़ार में कि वो आ, कोई न्यूज़ आने पर या कोई इमरजेंसी आने पर वो ग्रोथ कर पाएँ या फिर अपने आप को संभाल पाएँ। तो सबसे पहले जब भी कोई मार्केट में गलत न्यूज़ आती है तो सबसे पहले स्मॉल कैप या मिड कैप कंपनीज़ पर ही इफेक्ट पड़ता है। तो लार्ज कैप कंपनीज होती हैं जो उनमें फिर भी थोड़ी बहुत ही गुंजाइश होती है कि वो गलत टाइम में भी, बेकार टाइम में, जैसे कोरोना वायरस का डर हुआ था, लॉकडाउन हुआ था, तो आपको पता है कि स्टॉक्स के प्राइस हाफ हो गए थे। तो उसी प्रकार जो स्मॉल कैप कंपनीज में होता है थोड़ा रिस्क ज़्यादा होता है। बट आपको बता दें कि रिस्क ज़्यादा होने के साथ साथ उनमें ग्रोथ की भी ज़्यादा चांसेस होते हैं, हाई रिटर्न्स होती हैं according to large cap fund, क्योंकि स्मॉल कैप कंपनीज में ग्रोथ होने के भी चांसेस ज़्यादा रहते हैं और लॉस होने के भी चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो चलिए बात करेंगे क्या आपको इसको फंड को NFO में अप्लाई करना चाहिए और करना चाहिए तो आपको पता है कि investment करने से पहले बहुत सी जानकारियाँ होती हैं जो आपको जाननी चाहिए, तो वो जानकारी आपको मिलेगी हमारे यूट्यूब के चैनल फाइनेंशियल एसेट्स पर। तो चलिए शुरू करते हैं। और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही दीजिएगा। और अगर आप दोस्तों NFO के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर किसी भी investment टाइप की investment एडवाइजरी आप अगर चाहते हैं हमसे लेना तो वो भी हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। और अगर आप अपना डीमैट अकाउंट मोतीलाल ओसवाल में ओपन करना चाहते हैं तो उसके रिगार्डिंग भी आप हमसे कॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए मैं ले आया हूँ आपको स्क्रीन पर। हम बात कर रहे हैं Nippon इंडिया के स्मॉल कैप निफ्टी 250 इंडेक्स फंड के NFO के बारे में। तो NFO को जो इशू है वो बाबूजी 28 सितंबर 2020 को ओपन होगा सब्सक्रिप्शन के लिए, और NFO की जो क्लोजिंग डेट है 9 अक्टूबर 2020 को NFO सब्सक्रिप्शन के लिए क्लोज हो जाएगा। अगर आप इसके लिए सब्सक्राइब करना चाहते हैं NFO को तो आपको अट्ठाईस अक्टूबर से लेकर, सॉरी, अट्ठाईस सितंबर से लेकर 9 अक्टूबर के बीच बीच में सब्सक्राइब करना होगा। तो फंड मैनेजर जी हैं जो मेहुल डामा जी इस फंड को मैनेज करेंगे। और आपको बता दूं कि 28 सितंबर को एक और फंड का NFO ओपन होने वाला है जिसका नाम है प्रिंसिपल लार्ज कैप फंड, तो उसके लिए भी हम आप एक अलग से वीडियो आपको प्रोवाइड कर देंगे। और अगर आप NFO के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप हमसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मिनिमम investment है जो आप पाँच हज़ार रुपये में इसमें कर सकते हैं। एन है जो दस रुपये आपको एप्लीकेबल होगी during NFO period. Scheme type है जो ओपन एंडेड स्कीम है। बेंचमार्क है जो निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स को फंड ट्रैक करेगा। एग्जिट लोड है जो नो चार्जेस ऑन विड्रॉल, तो कभी भी जब भी आप चाहें अपनी मनी इसमें से एग्जिट निकलवा सकते हैं, कोई भी आपको चार्जेस नहीं देना होगा, कोई भी एग्जिट लोड नहीं देना होगा। रिस्क है जो मॉडरेटली हाई है। और investment ऑब्जेक्टिव के बारे में बात करें, the scheme seeks to provide investment returns closely corresponding to the total returns of the securities as represented by the Nifty Small Cap 250 index. तो देखिए जो स्कीम का मेन investment ऑब्जेक्टिव है वो रिटर्न्स प्रोवाइड करना है, जो कि investment in securities of the total return index है, जो निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स में जो लिस्टेड ढाई सौ स्टॉक्स हैं उनमें, उनके स्टॉक्स में, उनकी सिक्योरिटीज़ में investment करके वहाँ से रिटर्न्स जनरेट करना फंड का मेन investment ऑब्जेक्टिव है, before expenses subject to tracking errors. तो, तो चलिए बढ़ते हैं अपनी बात की और बात करेंगे, कंपैरिजन करेंगे किसी अनदर फंड से जिस, जिसका नाम है Motilal Oswal Nifty small cap 250 index fund से हम इसकी कंपैरिजन करेंगे और फंड के बारे में देखेंगे कि कब फंड की क्या एन है और कितने रिटर्न्स जो है फंड ने दी हैं। तो एन है जो ग्यारह पॉइंट चौवन पैसे हैं और फंड मैनेजर जी हैं जो स्वप्निल पी मेकर जिस फंड को मैनेज कर रहे हैं। फंड का जो टोटल ई है वो है इक्यावन पॉइंट जीरो दो करोड़ रुपए फंड का टोटल ई है। रिटर्न्स जो है वन मंथ में आठ पॉइंट पैंतीस परसेंट की return Motilal Oswal Nifty small cap 250 index fund ने दी है। वन ईयर में तेरह पॉइंट छिहत्तर परसेंट की रिटर्न और तीन साल में तेरह पॉइंट जीरो नौ परसेंट की रिटर्न इस फंड ने दी है। तो देखिए फंड की रिटर्न्स इसकी अनदर कैटेगरी के फंड्स हैं जो उनकी रिटर्न्स ठीक हैं और आप और भी फंड्स चेक करेंगे, S B I small cap fund, Mahindra 250 निवेश योजना, तो उनकी भी रिटर्न्स काफ़ी अच्छी हैं, नियर बाय तेरह परसेंट चौदह परसेंट की रिटर्न्स हर एक फंड ने दी हुई हैं। तो अगर आप इसमें investment करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। चार से पाँच छः साल के लिए आप इसमें investment कर सकते हैं और आप इसमें एस आई पी भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो अगर आप इसमें investment करना चाहते हैं तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लीजिए, तभी इसमें investment कीजिए। और अगर आपने ऑलरेडी किसी स्मॉल कैप कैटेगरी के फंड में investment कर रखा है तो फिर आप इस फंड को अवॉइड कर दीजिए, फिर आपको इस फंड में के NFO के लिए सब्सक्राइब करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो बात करूंगा यहीं पर, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके एनकरेज करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।